हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम gate 2003 के पेपर में, Mechanical के पेपर में मैथ का जो Calculus चैप्टर है उससे जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सोल्व करेंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है, तो हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, ठीक है। एक बार मैं थोड़ा एग्जांपल लेके सिंपल सोल्व करवाता हूँ, फिर ये सोल्व करूँगा, ठीक है। मान लीजिए limit x approach to zero, यहाँ पे साइन होता, साइन एक्स बाई एक्स होता, यहाँ तो स्क्वायर है या सिंपल होता, तब मैं इसको कैसे सोल्व करता। मैं एक बार क्या करता हूँ, इस लिमिट को पुट करता हूँ, तो साइन जीरो क्या होता है, जीरो, मैंने जीरो पुट किया और डिनोमिनेटर में क्या है, जीरो, तो जीरो बाय जीरो। जब इस तरह की कंडीशन आ जाए तो हम क्या करते हैं, एल हॉस्पिटल रूल यूज करते हैं, ठीक है। वो रूल क्या कहता है, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का आप डेरिवेटिव कीजिए, ठीक है, और तब ये लिमिट पुट कीजिए, ठीक है ना। वो रूल ये कहता है, ठीक है। तो मैं इसका डेरिवेटिव करता हूँ, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कोस एक्स, और एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन। अब मैं लिमिट पुट करता हूँ, ये जो लिमिट है एक्स अप्रोच टू जीरो, जैसे ही मैं अब लिमिट पुट करूँगा कोस जीरो, डिनोमिनेटर में क्या है वन, तो कोस जीरो वन होता है, वन बाय वन, तो आंसर क्या आया फाइनल, वन। तो मतलब limit x approach to zero sine x by x क्या होता है एक्चुअल में, वन होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको समझ में आई। अब हमें क्या प्रूफ करना है, मतलब हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है limit x approach to zero, ठीक है, sine square x by x, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, साइन एक्स बाई एक्स की वैल्यू हमें पता है वन होती है, तो इसको भी इसी फॉर्म में रखता हूँ। ऊपर क्या है, साइन एक्स का स्क्वायर है, तो नीचे मैं क्या करूँगा, इसका भी स्क्वायर लेके आऊँगा, तो sine square x as it is, x की जगह मैं एक्स स्क्वायर कर लेता हूँ और एक एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। और लिमिट क्या है, लिमिट है x approach to zero, right. अब limit x approach to zero, ये क्या आएगा, साइन एक्स बाई एक्स का स्क्वायर, ठीक है, इंटू एक्स। अब जैसे ही मैं लिमिट पुट करूंगा, मुझे पता है इसकी वैल्यू क्या होती है, वन, अंदर वाली टर्म की, तो वन का स्क्वायर, ठीक है, इंटू लिमिट जैसे ही मैं यहाँ एक्स में रखूंगा तो एक्स में तो जीरो रखूंगा तो ये जीरो आएगा, one square one, one into zero zero, तो जीरो मेरा आंसर आ गया, ठीक है। तो ऑप्शन जो ए दिया हुआ है वो सही आंसर है। सेकंड क्वेश्चन है, the area enclosed between the parabola y that is equal to x square and the straight line y is equal to x is, ठीक है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ये जो दोनों इक्वेशन है पैराबोला की और स्ट्रेट लाइन की, ठीक है, ग्राफ में इनको कैसे ड्रॉ किया जाता है, ठीक है। तो Y is equal to x, इसकी जो लाइन होती है वो इस तरह से होती है, ठीक है, y is equal to x। और जो पैराबोला है आप देख सकते हो, x की नेगेटिव वैल्यू रखूं या पॉजिटिव वैल्यू रखूं, y हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो y पॉजिटिव रहेगा तो मतलब ये है, ये है y एक्सिस, और x की वैल्यू नेगेटिव और पॉजिटिव हो सकती है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा पैराबोला इस तरह का बनेगा, ठीक है ना, राइट। हमें जस्ट करना क्या है, ये इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड आउट करना है, ये वाला, ठीक है। तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट क्या रहेगा, y that is equal to x square and y is equal to x, ठीक है। तो दोनों से मुझे क्या मिला, x is equal to x square. ऐसा कब पॉसिबल है, जब x की वैल्यू वन हो, ठीक है ना। ये ऐसा कब पॉसिबल है, जब x की वैल्यू वन हो या x की वैल्यू ज़ीरो हो, ठीक है ना, क्योंकि ज़ीरो पे भी तो मीट कर रहा है ये, ठीक है। हमें ये वाला पॉइंट चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये हमें ऑलरेडी पता है, ज़ीरो ज़ीरो है, ये ओरिजिन पॉइंट है। ये पॉइंट x की वैल्यू वन आ गई, अगर x की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू भी वन रहेगी, तो ये पॉइंट क्या रहा, वन वन, ठीक है। हमें क्या फाइंड आउट करना है, एरिया एनक्लोज्ड, मतलब ये एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो हमें लाइन इंटीग्रेशन का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो इसका मतलब क्या है, ये x की वैल्यू ज़ीरो है यहाँ पे, ठीक है, इस पॉइंट पे, और इस पॉइंट पे x की वैल्यू क्या है, वन, राइट। तो <clears throat> इंटीग्रेशन करते हैं, ये लाइन इंटीग्रेशन है। जब मैं जो स्ट्रेट लाइन है इसका इंटीग्रे इस फंक्शन के विद रिस्पेक्ट टू मैं इंटीग्रेशन करूंगा, y that is equal to d x, इस तरह से करूंगा, यानी इस लाइन का इंटीग्रेशन करूंगा तो ये सारा एरिया कवर करेगा, ठीक है। सारे एरिया में x की देखिए with respect to d x कर रहे हैं तो x की लिमिट क्या है, जीरो से वन, जीरो से वन। ये इसने कौन सा एरिया कवर किया, पूरी ट्रायंगल को कवर कर लिया, ठीक है। लेकिन अगर मैं पैराबोला का इंटीग्रेशन फाइंड आउट करूं तो ये कौन सा एरिया कवर करेगा, ठीक है, तो ये कवर करेगा, मैं दूसरे पेन से आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ, ये कवर करेगा इस एरिया को, राइट। तो मैं पैराबोला से अगर मैं एरिया निकालूं तो y dx, ठीक है ना, यहाँ पे y क्या है, पैराबोला वाला है, ये वाला फंक्शन है, ठीक है ना। तो y is a function of x, तो dx, y is a function of x square, ठीक है, और dx है with respect to dx कर रहे हैं तो लिमिट भी क्या आएगी x की, जीरो से वन, राइट। तो पूरी ट्रायंगल के एरिया में से अगर मैं ये एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ये वाला एरिया आएगा। तो यही हम कर रहे हैं, ठीक है ना। तो फंक्शन पुट करता हूँ जीरो से वन लिमिट, तो ये कौन सा है, स्ट्रेट लाइन वाला, तो y की वैल्यू क्या है, x dx माइनस, यहाँ पे y कौन सा है, पैराबोला वाला, यानी x square dx, जीरो से वन लिमिट है, ठीक है। तो यहाँ से इंटीग्रेशन करते हैं, तो x का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स स्क्वायर और पावर डिनोमिनेटर में आ जाएगी, ठीक है। लिमिट क्या है, जीरो से वन माइनस एक्स स्क्वायर का जो इंटीग्रेशन है वो क्या रहेगा, पावर में एक जोड़ दीजिए, यानी एक्स क्यूब डिनोमिनेटर में क्यूब जीरो से वन, राइट। तो अब क्या करना है, पावर वन रखूंगा तो वन बाई टू आ जाएगा यहाँ पे, और जीरो रखने से तो ये जीरो होगा, माइनस पावर वन रखूंगा तो one by three, sorry limit not power, limit, limit one रखा तो वन बाई टू माइनस यहाँ पे लिमिट वन रखा तो वन बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, एलसीएम सिक्स आ गया and three minus two one, तो वन बाई सिक्स मेरा क्या है आंसर, राइट। ऑप्शन में देखिए वन बाई सिक्स कहाँ पे है, ऑप्शन बी है, तो option B is the right answer. Third question करते हैं, the unit vector field, vector field R is, चार ऑप्शन दिए गए हैं, डाइवर्जेंस है या इरोटेशनल है या नहीं, ठीक है, इसके बारे में चार ऑप्शन है, मतलब डाइवर्जेंस और इरोटेशनल की बात कही गई है। और 2003 में टू मार्क्स का आया था। तो डाइवर्जेंस निकाल के देखते हैं सबसे पहले। तो वेक्टर फील्ड क्या है हमारे पास, X I minus Y J, I और जे क्या है, यूनिट वेक्टर है एक्स और वाई डायरेक्शन में, राइट। तो डाइवर्जेंस कैसे निकालते हैं, divergence that is equal to del dot F, ठीक है ना। तो डेल की वैल्यू क्या है, curly Y curly X unit vector I plus curly Y curly Y J unit vector J and curly Y curly Z unit vector K, right. इसकी डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, जो वेक्टर दिया हुआ है, ठीक है। हमें ये वेक्टर गिवन है तो दोनों की गुना करते हैं। आई की आई के साथ गुना क्या होती है, देखिए यूनिट वेक्टर की यूनिट वेक्टर से ही मल्टीप्लिकेशन, तो क्या आएगा, डॉट प्रोडक्ट करेंगे दोनों की तो वन आता है। तो इसकी इसके साथ गुना करेंगे तो क्या आएगा, इसकी इसके साथ वन और curly X curly, curly X by curly X, ठीक है ना। तो इसका derivative with respect to X one आएगा, ठीक है। वन मैंने लिखा नहीं, नेक्स्ट स्टेप में कर दूंगा, ठीक है। अब इसकी गुना इसके साथ करूंगा तो आई और जे की, यानी कोई भी दो unit vector I K I J different हो तो उनकी गुना क्या रहती है, जीरो, राइट। तो <clears throat> इसकी इसके साथ हो गई तो ये आया, इसकी इसके साथ होगी तो माइनस जे की जे के साथ वन और curly Y by curly Y, right. तो यहाँ पे क्या वैल्यू आ गई, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा वन माइनस इसका डेरिवेटिव क्या आएगा वन, ठीक है। तो one minus one that is equal to zero. अब डाइवर्जेंस क्या आ गया, जीरो, तो इस mean it means divergence free, divergence free, ठीक है, तो डाइवर्जेंस फ्री किस किस में है, फर्स्ट ऑप्शन में है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन में नहीं है, बी में नहीं है, तो बी ऑप्शन गलत। सी हो सकता है, डी नहीं है क्योंकि इसमें भी नाइदर डाइवर्जेंस फ्री, यानी ए और सी में से मेरा आंसर है, ठीक है। अब मैं चेक करता हूँ रोटेशनल इररोटेशनल, ठीक है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, कर्ल फाइंड आउट करूँगा। तो कर्ल के लिए क्या चीज़ है, curl of, curl of vector field, ठीक है। तो क्या होता है, डेल क्रॉस, पहले डॉट प्रोडक्ट थी अब क्रॉस प्रोडक्ट है, ठीक है। क्या आनी चाहिए, जीरो। अगर जीरो आ गई तो इसका मतलब क्या है, इररोटेशनल है, कि वो रोटेट नहीं कर रहा, ये वेक्टर क्या है, रोटेट नहीं कर रहा, इस तरह से रोटेट नहीं कर रहा, ठीक है ना। कोई चीज़ रोटेट ना करे तो इसका मतलब रोटेशन का जो मैग्नीट्यूड है वो जीरो रहेगा। अगर जीरो आ जाता है तो वो रोटेट नहीं कर रहा, अगर रोटेट नहीं कर रहा तो वो इररोटेशनल है। अगर यहाँ कुछ ना कुछ वैल्यू आती है तो इसका मतलब वो रोटेट कर रहा है, तो वो क्या है, रोटेशन, ठीक है। तो रोटेशन और इररोटेशन मैं चेक कर रहा हूँ, तो उसके लिए मैं कर्ल फाइंड आउट करूँगा। तो वो उसके लिए क्या है, डिटर्मिनेंट आई जे के फर्स्ट रो में मैंने यूनिट वेक्टर लिखे, ठीक है। सेकंड में curly by curly x, curly by curly y, curly by curly z, ठीक है। और सबसे लास्ट में क्या है, जो एफ था, ठीक है, उनकी वैल्यू आई जे के वेक्टर के जो कोफिशिएंट हैं, वो कोफिशिएंट क्या क्या है, आई का कोफिशिएंट एक्स, जे का कोफिशिएंट माइनस वाई और जेड की टर्म है नहीं तो वो जीरो है, तो एक्स माइनस वाई और जीरो, जस्ट इसको सोल्व करना है, ठीक है। तो फर्स्ट रो के अलोंग एक्सपेंड करता हूँ, I as it is, first row and first column को छोड़ दिया जीरो, और वाई का derivative with respect to Z zero, तो ये जीरो आ गया, ठीक है। Minus J, first row second column को छोड़ दिया जीरो, और एक्स का जेड के with respect to derivative zero, ठीक है। Plus K, first row third column को छोड़ दिया, वाई का एक्स के विद रिस्पेक्ट टू जीरो और एक्स का वाई के with respect to zero derivative, ठीक है। तो सारी टर्म जीरो आ गई, तो इसका मतलब क्या है, ये इररोटेशनल है, ठीक है ना, इररोटेशनल, राइट। तो ना divergence free irrotational, divergence free and irrotational, यानी ऑप्शन जो सी है, ऑप्शन जो सी है, ऑप्शन सी क्या है हमारा आंसर है।